अस्सलामुअलैकुम। आज मैं बनाने जा रही हूँ बकरीद में बनाई जाने वाले सूखे कबाब। इसके लिए मैंने दो अलग से मैरिनेशंस को बनाए हैं और रेसिपी बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बनती है। चलिए बिस्मिल्लाह कहते हुए इस मज़ेदार कबाब की रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो फ़र्स्ट मैरिनेशन के लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक बाउल और इसी के अंदर शामिल कर रही हूँ। धोकर पानी अच्छे से ड्रेन कर कर कबाब को मैंने लिए है, हाफ़ के जी है ये। अगर थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा पानी हो तो इस तरीके से टिश्यू पेपर से अच्छे से टैप करके इसका पानी निकाल दें। ये प्रोसेस ज़रूरी है। अब आती है बारी मसालों की। सबसे पहले इसके अंदर शामिल करेंगे नमक हस्ब ज़ायका और एक टीस्पून लहसुन का पेस्ट, एक टीस्पून अदरक का पेस्ट और सूखे मसालों में पाव चम्मच हल्दी इसके अंदर डालेंगे, एक चाय के चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चाय की चम्मच धनिया पाउडर, आधे नींबू का रस इसके अंदर शामिल करेंगे। हाफ़ के जी है तो आधा नींबू काफ़ी होगा। तो और उसी के अंदर शामिल करेंगे दो टीस्पून जितना तेल। तेल से हमारे कबाब अच्छे से सॉफ्ट होकर निकलेंगे। और एक टीस्पून जितना मैं यहाँ पर मीट मसाला शामिल कर रही हूँ। ये एवरेस्ट का, ये देखिए एवरेस्ट का मीट मसाला है। इस तरीके से एक टीस्पून इसके अंदर शामिल कर लें। हाफ़ के जी के लिए एक टीस्पून काफ़ी होगा। अगर आपके कबाब ज़्यादा हैं तो मसालों की क्वांटिटी ज़्यादा कर लें। तो सभी चीज़ों को मिक्स करते हुए हमें इसे अच्छे से कबाबों पर मसाले को कोट होने तक इसे अच्छे से मिलाना होगा। और ये देखिए हमारे कबाब के ऊपर मसाला अच्छे से लग चुका है। अभी इसे आधे घंटे के लिए मैरिनेशन के लिए रखेंगे, फिर इसे सूखने के लिए छत पर ले चलेंगे। और दूसरी मैरिनेशन के लिए मैंने यहाँ पर लिया है आधा मुट्ठी हरा धनिया, चार हरी मिर्च और एक टीस्पून जितना काली मिर्च मैंने लिया है। इन सभी चीज़ों को ग्राइंडर में डालकर बिल्कुल थोड़ा पानी डालकर अच्छे से ग्राइंड कर लें। और यहाँ भी मैंने हाफ़ के जी कबाब को लिया है, इसे भी अच्छे से धोकर पानी को सुखा कर लिया है। इसी के ऊपर शामिल कर रही हूँ नमक हस्ब ज़ायका, पाव चम्मच हल्दी इसके अंदर शामिल करेंगे, एक चाय की चम्मच अदरक का पेस्ट, एक चाय की चम्मच लहसुन का पेस्ट और जो हमने हरा मसाला पीस कर रखा था उसे इसके अंदर डालेंगे और आधा नींबू का रस इसके अंदर डालेंगे। आधा के जी के लिए आधा नींबू काफ़ी होगा।
और दो टीस्पून जितना तेल इसके अंदर शामिल करेंगे। कबाब, सूखे कबाब थोड़े से सख्त हो जाते हैं, इसको सॉफ्ट रखने के लिए मैं इसके अंदर दो टीस्पून तेल डाल रही हूँ और सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। मसाला कबाबों पर अच्छे से लग चुका है, अभी इसे आधे घंटे के लिए मैरिनेशन के लिए रखेंगे। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये रेसिपी ज़रूर पसंद आ रही होगी। अगर रेसिपी पसंद आती हो तो इसे लाइक कर दे, अपने दोस्त अब आपके साथ ज़रूर शेयर कर दें और अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब कर दें। और ये देखिए, छत पर मैंने कबाबों को डाल दिया है। इस तरीके से थोड़ा गैप रख कर डालें ताकि सूखने में आसानी हो जाए। और ये हरे मसाले के कबाब हैं, देखने में भी बहुत ज़्यादा बढ़िया लग रहे हैं, खाने में भी इतने ही ज़्यादा मज़ेदार बनते हैं। और इसे चील कौवों से बचाने के लिए एक काला दुपट्टे का मैंने इस्तेमाल किया हुआ है और इस तरीके से हम इसे पिन कर देंगे। नीचे से भी अच्छे से पिन कर देंगे ताकि अगर हवा की वजह से कोई कबाब वगैरह गिरे तो इसे नीचे गिरकर मिट्टी नहीं लगेगी, वो दुपट्टे में ही गिर जाएंगे। आजकल Bangalore में बारिश का मौसम चल रहा है। ये कबाब अच्छे से सूख जाएं तो अगले वीडियो में इसका जो नेक्स्ट पार्ट है वो बता दूंगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।